नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर पच्चीस ऑफ अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के बारे में। पच्चीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीज़ें आप सभी को करनी है, क्या चीज़ें करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो। कल मेरे पास एक सवाल आया था कि सर ये एनर्जी कैलकुलेशन कैसे की जाती है, आखिर ये किसके लिए होती है, कौन सी राशि वालों को करना चाहिए। तो मैं इसके बारे में छोटा सा एक ब्रीफ आपको यहाँ पर इस वीडियो में दे देता हूँ। देखिए, एनर्जी बूस्टर का जो वीडियो बनता है, जो मेरे एंड से जो आपको वीडियो मिलता है डेली का एक एनर्जी बूस्टर का, ये नेक्स्ट डे के लिए होता है। मतलब कि आज जैसे आज ट्वेंटी फोर्थ को मैंने इस वीडियो को अपलोड किया है और ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फिफ्थ का दिन आपके लिए कैसा जाएगा उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ ये जो भी कैलकुलेशन है, it is a universal calculation. इस कैलकुलेशन में मैंने क्या क्या यूज़ किया है मैं वो भी यहाँ पे रिवील कर रहा हूँ। इस कैलकुलेशन में मैंने एस्ट्रोलॉजी के सारे फॉर्मूलाज को यूज़ किया है, ऑलमोस्ट पूरा जो चार्ट बनता है उसको यूज़ किया है मैंने। आप यहाँ पर अगर देखें तो आ, नक्षत्रों को मैंने यूज़ किया है, राशि को मैंने यूज़ किया है, यहाँ पर योग जो बनते हैं उनको मैंने यूज़ किया है, यहाँ पर न्यूमरोलॉजी के जरिए मैं कैलकुलेशंस करता हूँ इसके अंदर, और साथ ही साथ जब जब ज़रूरत पड़ती तो कुछ वास्तु का भी यहाँ पर सहयोग मैं लेता हूँ। और इसके बाद एक यूनिवर्सल कैलकुलेशन जो बनती है उसको मैं यहाँ पर कैलकुलेट करता हूँ। उसके बाद एक एक ऑरा निकल के आता है और जो ऑरा निकल के आता है वो मैं आपको यहाँ पर प्रेजेंट करता हूँ कि कैसा रहेगा आप सभी का दिन। ये जो ऑरा निकल के आता है ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सभी के ऊपर एक जनरल इंपैक्ट करता है। ऐसा कुछ नहीं कि किसी एक स्पेसिफिक व्यक्ति पर ज़्यादा प्रभाव देगा और किसी एक स्पेसिफिक व्यक्ति पर कम प्रभाव देगा, ऐसा नहीं है। ये सभी के ऊपर एक जनरल, लाइक जैसा आपके साथ हो रहा है वैसा ही आपके साथ वाले के साथ भी हो सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है। साथ ही साथ यहाँ पर जो भी मैं आपको राशियाँ बोलता हूँ या जो नंबर्स बोलता हूँ या जो लेटर्स बोलता हूँ, ये राशियाँ, नंबर और जो लेटर्स होते हैं इनका उस कैलकुलेशन के अंदर रोल होता है और उसके अकॉर्डिंग मैं ये जस्टिफाई करने की कोशिश करता हूँ कि किसके साथ थोड़ा ज़्यादा होगा और किसके साथ थोड़ा सा कम होगा, किसे थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखना है, किसे थोड़ा कम ध्यान रखना है, या किसे थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, किसे थोड़ा कम प्रॉफिट मिलेगा। बट अगर मैंने कहा है प्रॉफिट मिलेगा तो ऑलमोस्ट सभी को प्रॉफिट मिलने के चांसेस वहाँ पर बनते हैं। इसके बाद जो उपाय बताता हूँ वो उपाय जो होता है वो उसी दिन के लिए होता है। मतलब कि जैसे ट्वेंटी फिफ्थ का अगर वीडियो है और रात का अगर कोई उपाय बताया है तो वो ट्वेंटी फिफ्थ की नाइट को ही करना है आपको। अब काफ़ी लोगों का सवाल होता है कि ट्वेंटी फिफ्थ का तो दिन खत्म हो गया, ये उपाय करने का फ़ायदा क्या होगा। देखिए, आप अगर ये सोच के उपाय कर रहे हैं कि इसका फ़ायदा क्या होगा तो फिर मैं आपको कहूँगा कि शायद आपको उपाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ चीज़ें कभी कभी हमें बिना सोचे करनी पड़ती है और उसके रिजल्ट्स जो निकलते हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे निकलते हैं। एंड इसीलिए कुछ चीज़ें रात की ऑरा को स्ट्रांग बनाती है, कुछ चीज़ें रात के समय को स्ट्रांग बनाती है और कुछ चीज़ें दिन के ऑरा को स्ट्रांग बनाती है। तो इसीलिए कुछ उपाय मैं दिन के लिए बताता हूँ और कुछ उपाय मैं रात के लिए बताता हूँ। I hope आप सभी को समझ में आया होगा, और नहीं भी समझ में आया है तो जाके कमेंट्स देखिए, जाके रिव्यूज़ देखिए, Instagram चेक करिए और आपको पता चलेगा कि इन उपायों से कितना ज़्यादा फ़ायदा सभी को यहाँ पर मिल रहा है, किसके बहुत सारे काम बने हैं, हर एक व्यक्ति का कुछ कुछ यहाँ पर अच्छा होता हुआ ज़रूर दिखाई दे रहा है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी के साथ भी अच्छा होगा और आप सभी के लिए, आप सभी के डेली रूटीन को अच्छा करने के लिए, आप सभी के जीवन में एक एक दिन अच्छा बनाने के लिए मेरी तरफ से मैं ये छोटा सा सहयोग आप सभी के लिए करता हूं। चलिए अब हम शुरू करते हैं यहाँ पर twenty fifth of April two thousand twenty one कैसा जाएगा आप सभी का दिन। सबसे पहले as usual will do the calculation. यहाँ पर twenty fifth five plus two seven number यहाँ पर आता है। कंबाइंड कैलकुलेशन जब हम करेंगे तो भी यहाँ पर सेवन नंबर ही निकल के आता है। यहाँ पर जब हम दिन देखते हैं दोस्तों तो संडे का दिन है, रविवार का दिन है, सूर्य भगवान का दिन यहाँ पर मनाया जाता है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो दिन रहता है, इस दिन का जो ऑरा कहता है वो ये कहता है कि दिन आप सभी के लिए संयम रखने का है, शांत रखने का है, धैर्य रखने का है, पेशेंस रखने का है। आप सभी को बहुत ज़्यादा रिलैक्स रहने की यहाँ पर ज़रूरत है। ज़्यादा जल्दबाजी में आपको कोई भी काम यहाँ पर नहीं करना है। देखिए, now this is the indication that I am making the video. Background में अगर आपको कोई भी डॉग्स का साउंड सुनाई दे रहा हो तो Ketu, it indicates the dogs also. So एक और यहाँ पर इंडिकेशन है कि किस तरह से डेस्टिनी कभी कभी आपको सपोर्ट कर देती है और किस तरह से डेस्टिनी कभी कभी आपको यहाँ पर इंडिकेशंस दे देती है कि चीज़ें जो है वो किस डायरेक्शन में यहाँ पर जा सकती हैं। तो यहाँ पर ये जो दिन आपका रहेगा ये कहीं ना कहीं आपको कहीं थोड़ा सा शांत रहने के लिए बोलेगा, थोड़ा सा पेशेंस रखने के लिए कहेगा और दिन जो है वो आपके लिए कहीं ना कहीं एक पीसफुल तरीके से जाता हुआ दिखाई देगा। आप सभी को बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है किसी भी काम में, चाहे वो अपनी पर्सनल लाइफ हो, चाहे प्रोफेशनल लाइफ हो, चाहे किसी जनरल चीज़ में हो। Just go with the flow, do not think too many things in your life right now. अभी का ये जो दिन है ये आप जितना आराम से करेंगे, जितना पेशेंस के साथ करेंगे, उतना ही आपको फायदा भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। जितना आप जल्दबाजी में कोई चीज़ करने की कोशिश करेंगे उतना ही आपको कहीं ना कहीं दिक्कतें, परेशानियां आ सकती हैं। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। दूसरी चीज आपको ये काम करना है, देखिए केतु किसका कारक है? केतु आध्यात्म का कारक है और आपको क्या करना है, अपने आप को थोड़ा सा आध्यात्म में इन्वॉल्व रखना है। जितना ज्यादा आज आप आज के दिन आप अपने आप को आध्यात्म में इन्वॉल्व रखेंगे उतना आपको फायदा यहाँ पर जरूर देखने को मिलेगा एंड ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए इस चीज़ को आप बहुत जल्दी दिमाग में ज़रूर रखिएगा।
इसके बाद ये जो दिन रहेगा दोस्तों, ये कहीं ना कहीं कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी लेके आएगा। पॉजिटिव चीज़ में आपको इनर पीस मिलेगा, you can connect with your soul also and trust me, ये दिन जो रहेगा ये आपकी एनर्जी के लिए काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा, ये आपकी एनर्जी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसीलिए अपनी एनर्जी को जितना पावर दे सकते हैं, जितना शुद्ध कर सकते हैं, यहाँ पर कर लीजिए। कर्म को अच्छा करने का समय है और केतु का ये लास्ट ऑरा यहाँ पर चल रहा है। इसके बाद देखिएगा केतु का ऑरा चेंज हो जाएगा और आने वाले समय में केतु कहीं ना कहीं और भी ज़्यादा डिफरेंट रिजल्ट्स यहाँ पर देने वाला है। तो इस समय को आप आराम से निकालिए, पेशेंस के साथ निकालिए और ज़्यादा जल्दबाजी में कुछ भी मत करिए। देश और दुनिया की भी अगर मैं बातें करूं तो देश और दुनिया में भी कुछ बड़ी अच्छी खबरें यहां पर देखने को मिल सकती है। कुछ बड़े यहां पर संकेत मिल सकते हैं कि जो सिचुएशन जो बहुत ज़्यादा ख़राब है वो सिचुएशन अंडर कंट्रोल जा रही है, वो सिचुएशन अब बेटर जा रही है और रिवर्स गियर जिसको हम कहते हैं वो यहाँ से लगना शुरू हो जाता है। जी हाँ, तो यहाँ से एक रिवर्स गियर लगना शुरू हो जाता है, यहाँ से चीज़ें कंट्रोल में आना शुरू हो जाती है और एक एक दिन वापस आपको देखिएगा बेटरमेंट कहीं ना कहीं दिखता जाएगा। हर एक दिन आपको कुछ अच्छी चीज़ें यहाँ पर दिखती जाएंगी और यहाँ से आने वाले जो दिन रहेंगे, जैसे जैसे अब एनर्जी चेंज होगी वैसे वैसे कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा दिखता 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 हुआ नजर आएगा, अच्छी चीज़ें दिखती हुई नजर आएंगी। राशियों के लिहाज से देखा जाए तो राशियों में आप देखिएगा वृषभ राशि बहुत ही ज़्यादा शानदार दिन है आपका, कर्क राशि अच्छा दिन है, सिंह राशि अच्छा दिन है आपके लिए भी, धनु राशि आपके लिए भी अच्छा दिन है, मीन राशि आपके लिए भी यहाँ पर अच्छा दिन दिखाई देता है। यहाँ पर नंबर्स की अगर बात करें दोस्तों तो number one, number two, number six, number seven and number eight, इन सभी के लिए एक अच्छा दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में अगर हम बात करें दोस्तों तो लेटर ए आप देखिएगा, A, D, then F, then N, then K, then L, U, T और एस, ये सारे जो लेटर्स हैं इन सभी के लिए दिन अच्छा जाता हुआ दिखाई देगा। अब आइए बात करते हैं अचूक उपाय की, कि आपको क्या अचूक उपाय करना है जिससे कि आप अपने इस दिन को बहुत ज़्यादा अच्छा कर पाएँ। दोस्तों देखिए, आज के दिन जो उपाय करना है आपको बड़ा ही सिंपल उपाय करना है, बहुत ही आराम से इसको करना है, ज़्यादा परेशान भी नहीं होना है। सबसे पहली चीज़, जब भी आप उठेंगे, मैं तो आपको कहूँगा आप दस मिनट ज़्यादा सोइए। जी हाँ, आज के दिन मतलब जो सुबह रहेगी उसमें आप उठने की जल्दबाजी मत करिएगा, आराम से सोइएगा और पूरी तरह से रिलैक्स होके ही आप उठिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो इसलिए जल्दबाजी नहीं करनी है। उठने के बाद अपने आप को जितना शांत रख पाएँ उतना शांत रखिएगा, पैनिक बिल्कुल भी मत होइएगा। और उठने के बाद एक बार बाहर जाके नेचर के साथ कांटेक्ट में बनाइएगा, नेचर को देखिएगा। बाहर अगर आपके पेड़ पौधे हैं तो आप उन्हें देखिएगा, सूर्य की किरणें पड़ रही तो उन सूर्य की किरणों को देखिए, उसमें अपने आप को थोड़ा सा खड़ा रखिए और उसके बाद आप अपने रूटीन को शुरू करिए।
ये आपको शुरू में सुबह सुबह ये काम करना है। इसके बाद घर के सभी सदस्यों को चंदन का टीका ज़रूर लगाइएगा। जी हाँ, घर के सभी सदस्यों को चंदन का टीका लगाइएगा, ये बहुत ही अच्छा रहेगा और बहुत अच्छी एनर्जी सभी को बनी रहेगी। यहाँ पर कहीं ना कहीं एक अच्छी एनर्जी सभी के अंदर देखने को मिलेगी। इसके अलावा आपको क्या करना है दोस्तों, दो बहुत छोटे छोटे से काम आपको यहाँ पर करने हैं। पहली चीज़, शाम के समय में आपको क्या करना है, जो आपके घर के आसपास डॉग्स हैं उन्हें कुछ खाने का ज़रूर दीजिएगा। जी हाँ, चाहे बिस्किट्स, चाहे ब्रेड, चाहे रोटी, चाहे एनीथिंग जो भी आपके पास अवेलेबल हो, जो भी वो खा सकते हो। स्ट्रीट डॉग्स की बात कर रहा हूँ मैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो थोड़ा सा जो भी आपके घर के आसपास हो, नहीं भी हो, आप रख दीजिएगा, जो भी होगा वो आके खा लेगा। तो ये काम आपको ज़रूर करना है। दूसरा उपाय आपको क्या करना है दोस्तों, आपको पूरे दिन पूरे दिन तांबे के लोटे से या तांबे के पात्र से जल को ग्रहण करना है। मतलब कि जो भी आप पानी पिएंगे वो तांबे के लोटे से ही पिएं तो वो ज़्यादा अच्छा है। या फिर आप एक और काम कर सकते हैं कि आपके पास जो मटका होगा पानी का या जो भी इंस्ट्रूमेंट होगा जिसमें आप पानी आ, भरते हैं, उसमें आप तांबे का लोटा पूरे दिन डुबो के रख दें और फिर उस पानी को आप किसी भी तरह से कंटेन करके पी सकते हैं, तो वो भी आपके लिए ठीक रहेगा। तो ये जो चीज़ें हैं ये जनरल आपको पूरे दिन करनी है और पूरे दिन निश्चिंत रहना है, पूरे दिन शांत रहना है, पैनिक बिल्कुल भी नहीं करना है। चीज़ें जितनी अच्छी जाएंगी उतना अच्छा आपको यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ कि ये छोटे छोटे से उपाय आपके दिन को अच्छा बनाएंगे और आपको किसी भी तरह से कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं देंगे। उम्मीद करता हूँ आपकी एनर्जी भी बनी रहेगी और साथ ही साथ आप अपने आप में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव महसूस करेंगे। वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।